Hello friends, welcome back to my kitchen. नहीं बोलूँगी <laughs> मैं हॉल में हूँ। तो यहाँ पर मैं बनाने वाली हूँ rakhi. तो क्योंकि rakhi का त्यौहार है तो सोचा rakhi बना लूँ। तो ये मैंने लिया है कार्बन कॉपी बोलते हैं इसको शायद, और ये है स्टोन्स। आप कोई भी स्टोन्स ले सकते हैं, गोल या स्क्वायर। ये है Half cut pearl जिसको मैं यूज़ करने वाली हूँ। और फिर ये है Stone chain, आपको ईज़िली आपको अमेज़ोन में भी मिल जाता है। और ये है Ball chain, और ये है Eye pin, जिसको आई पिन्स बोलते हैं इसको। तो वो लिया है मैंने। Fabric glue है मेरे पास। अब मैं यहाँ पर जो मेरा जो कार्बन कॉपी है उसमें मैंने थोड़ा सा Fabric glue डालकर मैंने जो स्टोन्स था मेरा जो स्क्वायर वाला उसको डाल दिया। उसके बाद मैंने यहाँ पर जो Stone chain है उसको मैंने कट किया। जितना ज़रूरत है उतना ही कट करके मैं डाल रही हूँ, जैसे कि चार या पाँच ही स्टोन्स है उसमें। तो इस तरह से हमें इसे चारों तरफ से लगाना है इस तरह से। तो जिस तरह से वो स्टोन्स का शेप है उसी तरह का आएगा, ये ऐसा ही बनेगा। तो आप उसी हिसाब से स्टोन्स लीजिएगा, आपको किस शेप में बनाना है। आपको राउंड rakhi बनाना है तो आप राउंड स्टोन्स लीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने उसके बाद जो है मैंने Ball chain को भी इसी तरह से काट कर लगा दिया है। तो उसके बाद फिर मैंने एक और राउंड स्टोन्स का लगा दिया Stone chain का, और फिर से मैं एक और राउंड Ball chain का लगाऊंगी। तो इसी तरह से आपको करते जाना है, आपको कितना बड़ा चाहिए उतना बड़ा तक आपको इस तरह से करना है। तो जो ग्लू है वो आपको दिखेगा इस टाइम पे, तो <clears throat> आपको आप सोचेंगे शायद ये ग्लू दिख रहा है अच्छा नहीं लगेगा, मगर एक बार जब ये ड्राई हो जाता है ना तो वो ग्लू आपको दिखेगा ही नहीं, ये पूरा ट्रांसपेरेंट हो जाता है, तो उसका कोई टेंशन नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा एक ये जो है rakhi के लिए रेडी है। अब मैं यहाँ पर दूसरा भी बना रही हूँ Half cut pearl के साथ। तो इसमें भी मैंने सेम किया है, पहले ग्लू डाला है, उसके बाद में मैंने पर्ल को रख दिया उसके ऊपर। अब मैं यहाँ पर Ball chain को राउंड करके रखूँगी क्योंकि ये राउंड शेप में बनेगा। तो क्योंकि पर्ल राउंड है तो ये राउंड बनेगा, तो मैंने इस तरह से Ball chain को भी रख दिया। अब इसे कट करूँगी जो भी एक्स्ट्रा आएगा। तो उसके बाद फिर मैं यहाँ पर ग्लू डालूँगी और फिर मैं Stone chain को रखूँगी। तो आप आप तो देख ही सकते हैं, आपको पता चल जाएगा मैं क्या कर रही हूँ। तो अब ये मैंने लिया है यहाँ पर, इसको बोलते हैं वो जो है कैप है, कैप है, तो उसको मैंने अभी मैं उसके साथ बनाऊंगी। तो उसमें मैंने क्या किया है, Fabric glue डाल दिया है और हाफ पर्ल को भी मैंने ग्लू लगा दिया है। उसके बाद मैं दोनों को मैंने स्टिक कर दिया है।
ठीक है। उसके बाद अब मैं नीचे में उसको ग्लू लगाकर फिर से Stone chain से इस तरह से मैं ये कर दूँगी, राउंड कर दूँगी, क्योंकि ये भी राउंड बनेगा। तो उसके बाद फिर से मैं ग्लू लगाऊंगी, फिर मैं Ball chain डालूँगी, फिर Stone chain डालूँगी, इसी तरह से मैं रिपीट करूँगी प्रोसेस। तो इस तरह से आप देख सकते हैं ये भी मेरा जो है रेडी हो गया। तो अब हम इसे सूखने के लिए रखेंगे, क्योंकि अभी हम कुछ कर नहीं सकते इसको, नहीं तो ये निकल जाएगा। तो तब तक हम क्या करेंगे, Rakhi के लिए जो धागा हमको चाहिए होता है हम वो बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर Silk thread लिया है, जो कि मेरा पास था, मैंने वही लिया है। आपके पास जो भी धागा अवेलेबल है वही आप लीजिएगा। तो उसके बाद मैंने बुक में उस धागा को ten to fifteen time wrap करके इस तरह से मैंने कट करके साइड कर दिया है। अब मैं दूसरा कलर का ले रही हूँ, आप अपना कोई भी कलर का आप ले सकते हैं। मैंने दूसरा कलर का भी सेम ऐसा ही किया, रैप करके कट किया। उसके बाद मैं यहाँ पर मैं तीन कलर का यूज़ यूज़ कर रही हूँ, तो आपको मैं तीन कलर दिखा रही हूँ। तो इस तरह से करने के बाद में हमने ग्लू लगाकर यहाँ पे जो है थोड़ा सा ये करना है, जैसे नीडल जैसा, ताकि हमें बाद में उसमें कोई बीट्स अंदर डालने में हमें कष्ट ना हो। तो यहाँ पर मेरा जो मैंने Rakhi के लिए जो रेडी किया था वो सूख गया था तब तक, तो मैंने यहाँ पर उसको कट किया सीज़र से, अच्छे से मैंने इसे कट किया कर दिया चारों तरफ से। तो आप देख सकते हैं ये मेरा जो है रेडी है। अब हमें इसको बनाना है। तो इस तरह से होने के बाद में अब मैं आपको आगे दिखाती हूँ। तो हाँ, ये रहा मेरा eye pins, जिसको मैं जो Rakhi जो रहेगा मेरा ऊपर में, उसके पीछे साइड में हमें इसको स्टिक करना है, ताकि हम अगर धागा डाल रहे हैं या फिर कुछ, वो तो आपको आगे पता चल ही जाएगा मैं क्या करने वाली हूँ। मैं बस एक्सप्लेन नहीं कर पा रही हूँ आपको ठीक से। तो इस तरह से मैं आपको लगा के दिखा रही हूँ। ये है eye pins, दोनों साइड से मैंने लगा दिया। कट किया मैंने पहले eye pins को, क्योंकि ये काफ़ी लंबा होता है तो वो पूरा लंबा आप नहीं रख सकते उसके ऊपर, तो आपको कट करना पड़ेगा। अगर आपने बड़ा बनाया, बहुत बड़ा Rakhi बनाया है तो शायद उसके लिए ठीक होगा, मगर ये छोटा है तो इसमें नहीं चाहिए इतना लंबा। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पे स्टिक कर दिया है और उसके ऊपर से जो है मैंने और सेम साइज़ का कार्बन कॉपी को कट करके स्टिक कर दिया, ताकि वो जो है eye pins है वो ना दिखे उसका जो ये है। उस तरह से मैंने सभी के साथ किया, जितने भी Rakhi है उस सब के साथ मैंने ऐसे ही किया। अब यहाँ पर मैंने जो eye pins है उसके होल के अंदर में मैंने इस धागे को अंदर डाल दिया, ठीक है। अंदर डालने के बाद में मैंने थोड़ा सा कट कर दिया। अब मैं थोड़ा सा ग्लू लगाकर इसे स्टिक करूँगी। स्टिक करने के बाद में फिर इसको मैं थोड़ा देर ऐसे छोड़ दूँगी ताकि ये सूख जाए। तब तक हम दूसरा वाला भी रेडी करेंगे। तो दूसरे वाला को भी मैंने थोड़ा सा कट करके यहाँ पे ग्लू लगा दिया है और इसको भी मैं वही ये करूँगी और उसके बाद फिर आपको दिखाती हूँ। तो ये रहा मेरा, इसको तो ये ज्वेलरी में यूज़ होता है, गोल्ड का, गोल्ड नहीं माने ओरिजिनल गोल्ड नहीं <laughs> मगर गोल्डन कलर का है और बहुत अच्छा अच्छा मटेरियल है वो, बहुत ही अच्छा होता है, आ, उसका बहुत अच्छा क्वालिटी का है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर और कुछ सामान दिखाया आपको, मैंने नाम तो दे दिया है। और ये रहा ब्लैक पर्ल, ब्लैक बीड्स है ये। अगर आप मानते हैं कि नज़र ये सब होता है ना, तो अगर इसमें विश्वास करते हैं तो आप rakhi में काला ये डाल सकते हैं ताकि भाई को नज़र ना लगे। तो हम तो मानते नहीं हैं तो नज़र के बारे में। तो यहाँ पर मैंने जो है आ, मैंने पहले वो गोल्ड गोल्डन वाला ये डाला, उसके बाद मैंने फिर दूसरा एक और बीड्स डाला, उसके बाद मैंने यहाँ पर ब्लैक पर्ल डाला, ठीक है। इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने कैसे डाला, मैं आपको दिखा तो रही हूँ। तो इस तरह से आप अपने मर्ज़ी से, आप, मैंने तो बस आइडिया दिया है आपको, आप इस तरह से कैसे भी बना सकते हैं, आप कुछ भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से करने के बाद में मैं दूसरी तरफ से भी इसी तरह से मैंने इसको बना दिया। बनाने के बाद में तो यहाँ पर मेरा rakhi जो है ऑलमोस्ट रेडी है। तो हमें जो लास्ट वाला जो बीड्स है उसको थोड़ा सा आगे करके वहाँ पर हमें धागा में जो थ्रेड है उसमें हमें थोड़ा सा ग्लू लगाने से क्या होगा, वो जो लास्ट वाला पर्ल है ना वो चिपक जाएगा उसमें धागा के साथ, तो वो क्या होगा, वो इधर उधर नहीं हिलेगा। तो वही मैंने किया है। तो यहाँ करके मैं इसे रख दूँगी थोड़ा देर ताकि ये सूख जाए, तब तक हम दूसरे काम करेंगे, मैंने दूसरे rakhi बनाएंगे। तो इसको भी मैंने यहाँ पे जितना हमें ज़रूरत नहीं है, धागा तो एक्स्ट्रा हो गया था तो उसको मैंने कट करके फेंक दिया और उसके बाद मैंने उसे साइड कर दिया। अब ये रहा जो तीन कलर का धागा मैंने शुरू में आपको दिखाया था, उसको मैंने लिया है, तीनों को एक साथ मैंने जोड़ दिया है और मैंने इसको पोनीटेल जैसा हम बाल बनाते हैं ना, ऐसे ही पोनीटेल कर रही हूँ मैं इसको, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा दिखता है, ये भी दुकान के rakhi जैसा ही दिखता है। तो इस तरह से मैंने बना लिया है, ठीक है। अब बनाने के बाद में मैं जो नीचे का जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे काट दूँगी और इसे भी मैं ग्लू से स्टिक कर दूँगी। करने के बाद में फिर मैं आपको दिखाती हूँ आगे। तो उसके बाद ये रहा जो दूसरा rakhi जिसमें मैंने eye pins नहीं डाला है, ठीक है। इसमें हमें eye pins डालने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर मैंने ग्लू डाला। ग्लू डालने के बाद में जो हमने अभी बनाया था पोनीटेल करके, उसको हमने इसमें स्टिक करना है। एकदम सेंटर में लगाना है। धागा का भी सेंटर होना चाहिए और rakhi का भी सेंटर, दोनों सेंटर में डालने के बाद में हमें एक और जो पेपर है उससे इसको कवर कर देना है, Carbon कॉपी पेपर से। कवर करने के बाद में इस तरह से आप एक दो लगा सकते हैं। और अगर पेपर थोड़ा सा बड़ा होता है तो कोई बात नहीं, इसमें भी थोड़ा सा दिख रहा है, वो बाद में आप जब पूरा एकदम से सूख जाता है ना, आप काट सकते हैं उसको इजी से। फिर यहाँ पर एक, एक छोटा सा rakhi बनाया मैंने।
ये जो पर्ल के साथ बनाया था ना मैंने, कैप के साथ, पर्ल के साथ, Half cut pearl वो वाला है, ये बहुत छोटा है। तो उसमें मैंने eye pins लगाया है। और ये रहा, ये भी है पर्ल है। और ये मोस्टली ना ये झुमके में यूज़ होता है, लोग इसको झुमके में यूज़ करते हैं, नेकलेस में यूज़ करते हैं। तो उसको मैंने लिया है और वो eye pins का जो ये है ना होल्स, मैंने उसे थोड़ा सा खोल दिया ताकि ये जो पर्ल जो है झुमके में जो डालते हैं उसको मैं लगा के थोड़ा सा झुमका का तरह इसको दिखाऊंगी। तो इस तरह से मैं लगा, लगाने के लिए उसे खोल दिया और मैंने बंद भी कर दिया। तो करने के बाद में आप देख सकते हैं ये भी रेडी है। तो इसे भी मैं अभी ये मैंने डोरी उसी तरह से बनाया था, इसका भी धागा जैसा पोनीटेल करते हैं, मगर पतला वाला बनाया था, बहुत उस तरह का उतना मोटा नहीं, क्योंकि ये rakhi छोटा है ना, तो हमें इस, इसी तरह से धागा भी हमें थोड़ा सा पतला रखना पड़ेगा। तो उसके बाद मैंने इसे भी स्टिक कर दिया है और उसके बाद मैं एक और पेपर से ऊपर से स्टिक कर दिया। तो आप देख सकते हैं ये भी rakhi जो है मेरा रेडी है। तो आप देख सकते हैं ये काफ़ी छोटा है, बहुत क्यूट सा है और ये वाला थोड़ा बड़ा है और फिर एक और है वो और शायद और थोड़ा बड़ा होगा। तो यहाँ पर मुझे ना लगा कि ये rakhi थोड़ा सा सिंपल सा लग रहा है, धागा में कुछ भी नहीं है और थोड़ा सा मोटा था इसका धागा, तो मुझे लगा थोड़ा सा चेन जो है उसमें स्टिक कर देना चाहिए थोड़ा सा। तो मैंने ये जो चेन है Stone chain, उसको मैंने स्टिक कर दिया दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा। तो आपको मैं दिखाती हूँ अभी होने के बाद। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर दोनों साइड से मैंने थोड़ा थोड़ा चेन को मैंने स्टिक कर दिया था, तो बहुत अच्छा दिख रहा था। तो यहाँ पर मैंने फिर कुछ मल्टी कलर का धागा, वही सेम तीन कलर का ही धागा है मगर सभी एक साथ मिक्स करके लिया और उसके बाद में उसे नीडल्स की तरह बनाकर मैंने वहाँ पर फिर से मैंने पर्ल और जो भी स्टोन्स डालना है, आप कुछ भी स्टोन्स डालो, मैं नहीं बोलूँगी मैं ये डालो वो डालो, आप अपना मर्ज़ी से कुछ भी डाल सकते हैं। अमेज़ोन में आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। मैंने तो अमेज़ोन से नहीं लिया था। हाँ, अगर आप लोग बैंगलोर से कोई है तो मैं बता सकती हूँ बैंगलोर से कहाँ से लिया है। तो इस तरह से करने के बाद में ये मैंने एक और rakhi बनाया है, जिसको मैंने सोचा नहीं था उस टाइम पे, शुरू में जब मैंने शुरू किया था बनाने के लिए उस टाइम पे मैंने नहीं सोचा था मैं बनाऊंगी, लेकिन फिर बनाते बनाते मैंने बना दिया। तो यहाँ मैंने चार rakhi बनाया टोटल। तो ये रहा एक जो Half cut pearl के साथ बनाया था मैंने, ठीक है। और फिर दूसरा रहा ये, वो भी Half cut pearl भी है उसमें भी। तो उसके बाद में फिर तीसरा वाला है स्टोन्स जो बीच में रखा था स्क्वायर वाला। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे तीन rakhi ये वाला बनाया है स्टोन्स के साथ। तो सोच लीजिए आप, मैंने डायमंड के साथ बनाया है, डायमंड और गोल्ड का rakhi बनाया मेरे भाई के लिए। तो उसके बाद में फिर वो जो दूसरा वाला rakhi मैं आपको दिखाती हूँ, बाद में मालूम नहीं दिखाऊँगी कि नहीं, मुझे याद नहीं है मैंने दिखाया कि नहीं आपको। अच्छा नहीं दिखाया तो यहाँ पर मैं जा रही हूँ स्वीट बनाने अभी। तो यहाँ पर मैंने लिया है besan, एक कप besan लिया है, क्योंकि हमें तो स्वीट भी तो चाहिए ना, भाई को rakhi बनाएंगे तो। तो यहाँ पर मैंने एक कप जो besan है उसमें मैंने पानी डाल डाल के, पहले तो हमें थिक बैटर बनाना है ताकि उसमें लम्स ना रहे। उसके बाद हमें और पानी डालकर कंसिस्टेंसी जो है उसे ठीक ठाक करना है। तो मैंने यहाँ पर एक कप पूरा नहीं, एक कप से थोड़ा सा कम पानी लगा था। और ये रहा मेरा D I D Y D I Y जो भी है jhara बनाया मैंने डब्बे से। और ये रहा मेरा ओरिजिनल jhara जिसको मैं यूज़ नहीं करती हूँ, मैं हमेशा वैसा वाला ही यूज़ करती हूँ, वो मुझे और कंफर्टेबल लगता है। तो यहाँ पर मैंने तेल गरम करने रख दिया था। उसके बाद में मैंने बैटर डालकर हाथ से अच्छे से हिलाना है हमें, ताकि वो जो ये है ना बूंदी गिरेगा अच्छा से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने फ्राई कर दिया है। और हर बार एवरी टाइम जब आप यूज़ करेंगे ना इसको, उस टाइम पे आपको वॉश करके फिर से दोबारा लेना है। एक बार आपने बैटर डाला, उसका बूंदी बनाया, नेक्स्ट टाइम बैटर डालने से पहले आपको फिर से वॉश करना है उसको, ठीक है। तो इस तरह से आपको करते जाना है, रिपीट उसी सेम प्रोसेस रिपीट करते जाना है। इस तरह से आप देख सकते हैं बहुत ही छोटे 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 मोती के जैसा जो है हमारे बूंदी बन के रेडी हुआ था। तो वो तो आपको बाद में भी देखने को मिलेगा laddoo बनाने के बाद में। तो इस तरह से मैंने सारे बूंदी जो है बना लिए और आप देख सकते हैं बहुत छोटे छोटे हैं और बहुत ही अच्छा बूंदी बन के आया था उस प्लास्टिक के डब्बे से। उसको मैंने कैसे बनाया है फ़िलहाल तो मेरे पास अभी इधर टाइम नहीं है बोलने के लिए। तो यहाँ पर मैंने शुगर सिरप बनाने के लिए शुगर लिया है। मैंने एक कप से थोड़ा कम डाला है क्योंकि मैं थोड़ा सा स्वीट कम डालती हूँ, आप लोग एक कप डालिएगा और आधा कप पानी, आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा डालिए। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर दो तरह का कलर डाली हूँ, एक तो yellow color है, दूसरा है रेड कल रेड कलर। उसके बाद जब हमारा सिरप बॉईल हो गया तो मैंने यहाँ पर डाल दिया बूंदी। बूंदी डालने के बाद आपको गैस को बहुत ही लो फ्लेम में रखना है, बहुत बहुत लो हीट में रखना है आपको। उसके बाद इसे इसी तरह से चलाना है और पकाना है और रखना है। यहाँ पर मैंने Corn syrup भी यूज़ किया है जो कि आपको आराम से अमेज़ोन पे मिल जाएगा। इससे क्या होता है, इससे टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और laddoo में जो चमक भी आता है। तो इस तरह से मिक्स करने के बाद में अब मैं इसे ढक कर रख दूँगी, ठीक है। ढक कर पाँच से दस मिनट रख दूँगी। उसके बाद फिर मैं इसे अभी चला के देख रही हूँ तो अभी भी गर्म है, तो मैंने इसे निकाल दिया है एक ट्रे में। अब मैं इसे laddoo बनाने के लिए शुरू करूँगी। बहुत गर्म नहीं है, थोड़ा सा गर्म है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कितना चमक रहा है।
तो यहाँ पर मैं ना नीचे बैठ गई हूँ laddoo बनाने के लिए। और ये रहा मेरा जो कप केक नहीं स्वीट के लिए जो दुकान में स्वीट में यूज़ होता है ना, कप छोटे छोटे कप, वो वाला मैंने लिया था बहुत दिन पहले। उसके बाद मैंने laddoo बनाना शुरू कर दिया। तो आप देख सकते हैं तो <laughs> दो laddoo बनाने के बाद मुझे याद आया, मैंने Melon seeds डाला ही नहीं है। तो उसके बाद फिर मैंने क्या किया, Melon seeds लिया दो टेबल स्पून और उसमें मिक्स किया और बाकी जो दो laddoo बनाए थे शुरू में उसको भी मैंने वापस से फिर से तोड़ दिया। उसके बाद मैंने यहाँ पे laddoo बनाने के लिए शुरू कर दिया है। तो laddoo बना बना के मैं साइड में रख रही थी। तो यहाँ पर मैं नीचे बैठी हुई थी, लाइट ठीक से नहीं आ रहा था नीचे। तो मैं क्या करती हूँ ना, मैं स्पेस जो मेरा जो जगह है वो चेंज करती थी, जो रेगुलर जहाँ मैं हमेशा कुकिंग का वीडियो करती हूँ ना, मैं उधर उठकर खड़े हो जाती हूँ। जैसे अभी देख रहे हैं ना आप, यहाँ पर लाइट अच्छा आ रहा है तो मैं यहाँ आ गई हूँ अभी। तो मैंने किचन का जो काउंटर है उसके ऊपर मैंने इनको रख कर मैं खड़े होकर अभी laddoo बना रही हूँ। तो इस तरह से मैंने सारे laddoo बना लिए हैं। और एक छोटा सा laddoo लास्ट में छोटा थोड़ा सा बच गया था तो उसका छोटा सा laddoo बन गया था, तो मैंने उसके ऊपर से रख दिया <laughs> तो स्नोमैन की तरह दिख रहा है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं मेरा laddoo भी तैयार हो गया, rakhi भी तैयार हो गया। अब बस भाई तैयार नहीं है, भाई बहुत दूर बैठा है। तो बस आप लोग भी इसी तरह से इंजॉय कीजिए, rakhi मनाइए, भाई को अपने हाथों से rakhi बनाकर पहनाइए, वो बहुत ही अच्छा गिफ्ट होता है। तो इस तरह से मिठाई अपने हाथों से बनाएंगे, rakhi अपने हाथों से बनाएंगे तो वो भाई का rakhi बहुत ही स्पेशल होता है। तो आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। और laddoo भी आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट है और बहुत ही अच्छा बना था। तो thank you so much, आपने मुझे इतना देर से सुना। और यहाँ पर मैं एक ट्रे में जो है मैं थोड़ा सा laddoo और rakhi को रख कर मुझे फ़ोटो खींचना था, तो वही मैं कर रही थी। तो आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much for watching. See you soon with another recipe. Bye, take care.